Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So MPSET 2024 Paper 1 के बेस्ट प्रिपरेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर फोकस करें। एंड प्रीवियस ईयर पेपर्स पढ़ते समय बच्चे बहुत ज़्यादा गलतियां करते हैं, उनको ये नहीं पता कि सही तरीका क्या होता है क्वेश्चंस को पढ़ने का। तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताने वाली हूँ कि प्रीवियस ईयर पेपर्स पढ़ने का सही तरीका क्या है एंड अगर आप आने वाले समय में इस तरीके को फॉलो करते हो तो बहुत आसानी से Paper 1 में 100 में से 80 प्लस स्कोर किया जा सकता है। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ फिर डिस्कशन को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए Paper 1 में टोटल 10 यूनिट्स होती हैं, ये तो हमें पता ही है। हर एक यूनिट के लिए PYQs इंपॉर्टेंट है एंड सेम रूल्स आप पेपर 2 में भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहला सवाल बच्चों में ये होता है कि क्या हम सिर्फ अपने स्टेट के यानी कि MPSET के प्रीवियस ईयर पेपर्स पढ़ेंगे तो एग्जामिनेशन क्वालिफाई हो जाएगा? तो इसका जवाब है नो। सिर्फ MPSET के PYQs करने से पेपर क्वालिफाई नहीं होगा। आप लोगों को अपने स्टेट के अलावा बाकी के स्टेट्स के जो भी सेट एग्जाम्स होते हैं उनको भी पढ़कर जाना है, ठीक है। अब दूसरा तरीका ये है कि क्या हम सिर्फ क्वेश्चन और आंसर, क्वेश्चन और आंसर को 10 से 15 बार पढ़ें वो हमें याद हो जाएंगे, तो ऐसे हमें प्रीवियस ईयर पढ़ने चाहिए? तो इसका जवाब भी है नहीं। स्टूडेंट्स देखिए, जो भी प्रीवियस ईयर पेपर्स होते हैं उनको पढ़ने के लिए आप लोगों को कुछ स्ट्रेटेजीज को फॉलो करना होता है एंड वो सब स्ट्रेटेजीज के लिए कंप्लीट कोर्स भी मैं लेकर आई हूँ। इस कोर्स की खास बात यह है कि यहाँ पर एक तो Daily Live Lectures के साथ हम आपका 100% सिलेबस एग्जाम से पहले पूरा करने की श्योरिटी देते हैं। रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी आपको यहाँ पर topic wise MCQs and PYQs मिल जाएंगे। PDF Notes हैं आपके पास जिससे आपका बहुत समय बच जाता है। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट है जिसमें गारंटेड क्वेश्चंस आपको मिलेंगे एंड जैसे मैंने आपको PYQs की अहमियत अभी बता रही थी, तो ये एक ऐसा मॉक टेस्ट सीरीज है जिसमें आपको सभी स्टेट्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी इंक्लूडेड होंगे, ठीक है। एंड सबसे ज्यादा जरूरी तो ये 5000 प्लस MCQ क्वेश्चन बैंक है जिसके बाहर से यकीनन पेपर में कुछ भी नहीं आएगा। रिसेंटली हमारा Maharashtra SET, Himachal Pradesh SET, Jammu Kashmir SET, Assam SET, ये चार पेपर रिसेंट हमारे हुए हैं। उन चारों पेपर में हमने यही चीज ऑब्जर्व की है कि Paper 1 के जो भी क्वेश्चंस हैं 50 में से 35 प्लस क्वेश्चंस इसी सीरीज के अंदर में से आए हैं, ठीक है। इसमें सभी स्टेट्स के प्रीवियस ईयर भी है, यूजीसी नेट के प्रीवियस ईयर भी है, जिसमें आप लोगों की बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। सो, इसके लिए एक न्यू बैच भी हमारा स्टार्ट हो रहा है 24 जून से, आप इसको ज्वाइन कर लीजिए गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके। साथ ही स्टूडेंट्स फ्री वीडियोस और मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करने के लिए ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को डाउनलोड करना है। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखिए कोर्स का नाम, जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो आप देखोगे एग्जाम तक आपके इस कोर्स की वैलिडिटी रहेगी, 1 ईयर नहीं है, 6 मंथ्स की इसकी वैलिडिटी है।
कंटेंट पर जाओगे तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आपके सामने फ्री डेमो वीडियोस के साथ साथ Paper 1 के कंप्लीट कोर्सेज भी आ जाएंगे, जिसके अलावा ना तो आपको एक्स्ट्रा कोई बुक लेने की जरूरत है, ना आपको एक्स्ट्रा कोई मॉक टेस्ट खरीदने की जरूरत है। और यहाँ पर देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के भी सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे, डिटेल्ड वीडियोस भी आपको मिल जाएंगे। PDF फॉर्मेट में अगर आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स चाहिए यूजीसी नेट के या फिर किसी भी स्टेट के सेट एग्जाम के, जो एज इट इज आपके अपकमिंग एग्जाम में आ सकते हैं, वो सब आपको इस कोर्स के अंदर मिल जाएंगे। ठीक है, तो प्रीवियस ईयर करने की सबसे अच्छी जो एक स्ट्रेटेजी होती है वो यही होती है कि सबसे पहले तो आप अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर लीजिए। थोड़े-थोड़े कॉन्सेप्ट अगर क्लियर कर लोगे थियोरी लेक्चर्स के बेसिस पर, उसके बाद फिर आप उस टॉपिक के एमसीक्यूज और PYQs को करिए। और PYQs में ना सिर्फ आपको क्वेश्चन और आंसर पढ़ने हैं, बल्कि जो भी चार ऑप्शंस दिए गए हैं उन चारों ऑप्शंस को हम आपके साथ शेयर करते हैं, वीडियोस में समझाते हैं। वो चारों के चारों ऑप्शंस आपको पढ़ने हैं, समझने हैं। क्यों? क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कई बार अगर एज इट इज ना पूछे जा रहे हों तो ऐसे पूछे जाते हैं थोड़े से घुमा फिरा कर कि ऑप्शंस में से क्वेश्चन बना दिया जाएगा। तो आप लोगों ने अगर ऑप्शंस भी पढ़े होंगे प्रीवियस ईयर पेपर्स के तो आपको बहुत ही ज्यादा आसानी हो जाएगी। तो ये जो 5000 क्वेश्चंस हैं इसके साथ तो मैं वापस एक बार आपको गारंटी दे रही हूँ कि इसके बाहर से कुछ भी नहीं आता। बहुत बार एज इट इज क्वेश्चंस इसमें से पूछे जा रहे हैं। ठीक है, अपडेटेड क्वेश्चंस हैं तो जरूर इनको अच्छे से आप लोग फॉलो कीजिए। बाकी तो वीडियो लेक्चर सीरीज मैं आपके लिए लेकर आ ही रही हूँ डेली बेसिस पर इसी यूट्यूब चैनल पर, वो आपने मिस नहीं करना है, उनको आपने पढ़ते रहना है। सो, इसी के साथ फिर आज के डिस्कशन को भी हम एंड करते हैं। साथ ही स्टूडेंट्स Paper 1 में हेल्प करने के लिए फ्री टेलीग्राम ग्रुप भी मैं लेकर आई हूँ, Ankita Sood Paper 1 NET SET preparation के नाम से इसको सर्च कीजिए। यहाँ पर मैं अपने क्लास के PDFs, नोट्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके साथ रेगुलर बेसिस पे शेयर करती रहती हूँ ताकि आपकी अच्छी से तैयारी होती रहे। तो कोई भी डाउट्स हैं तो वो भी हम डिस्कशन ग्रुप में आ, आप मुझसे शेयर कर सकते हो डायरेक्टली। सो इसी के साथ फिर एंड करते हैं आज के डिस्कशन को। Thank you so much and I wish you all the very best.